दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं मिनी बोरवेल मशीन रिपेयर के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस मिनी बोरवेल मशीन में गियरबॉक्स में समस्या आ गया है और यहाँ पर देख सकते हैं इसका एक बैरिंग जो है ये टूटा हुआ था और इसको आज हम चेंज करेंगे। और चेंज करने के लिए कुछ इस प्रकार से पहले इसको निकाला जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस बैरिंग को इसमें ठोंक दिया गया है और उसके बाद इसको मैं हल्का सा यहाँ पर हम वेल्डिंग कर देंगे। हालांकि वेल्डिंग करने का रीजन ये है कि यहाँ पर जो इसमें ठोका गया है ये थोड़ा सा ढीला टाइप का है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इसको हम सेटअप कर दिए हैं और हम आ गए हैं यहाँ पर अपने साइड पर। और ये यहाँ पर कुछ इस प्रकार से इसमें बैरिंग में और जो दांता है इसको मैं अच्छा तरह से ग्रीस को लगा लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो बोरवेल मशीन है ये गियरबॉक्स हुआ है और इस गियरबॉक्स को पहले अच्छा तरह से साफ सफाई कर लेंगे, क्योंकि जब ये गियरबॉक्स खुल गया है तो इसको अच्छा से साफ कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से बैठाया गया है। और दोस्तों, इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप नहीं लाए हैं। इसका रीजन ये हुआ कि मेरा काम काफ़ी ज़्यादा तेज़ी में था, इसके वजह से हम वीडियो स्टेप बाय स्टेप नहीं दिए हैं। फिर भी कोशिश किए हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो हम आपके बीच वीडियो के माध्यम से शेयर करें। और यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो बैरिंग था उसको गियरबॉक्स के अंदर सेटअप कर दिया है। उसके बाद बारी-बारी से इसका जो नट है इसको टाइट करेंगे और सभी नट को अच्छा तरह से टाइट करेंगे। और दोस्तों, यदि आपके पास कोई भी बोरवेल मशीन हो और इस तरह का समस्या आता है, यानी बोरवेल मशीन रिपेयर के रिलेटेड किसी भी तरह का फॉल्ट हो, तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के एंड में हम नंबर डाल देंगे, उस नंबर पर आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं और बिल्कुल ए टू जेड जानकारी ले सकते हैं। और जहाँ तक आप मशीन कौन सा कंपनी का लेना है ये भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और डायरेक्ट बात कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हम लोग जो हैं ये सभी चीज़ के बारे में जान गए हैं और जो भी चीज़ें बताएंगे वो हकीकत चीज़ बताएंगे। जो कंपनी वाले होते हैं वो उनका काम है केवल मशीन को बेच देना और बाद बाकी आपको झेलना है। तो आप यदि सही चीज़ को लेना चाहते हैं तो आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको हम जितना सही जो होगा वो चीज़ को आपके बीच शेयर करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इस जो हेड होता है, जो रोटरी जो ड्रिल रॉड को कसता है उसको इस तरह से टाइट करेंगे। और ये जो मशीन है ये शिवा कंपनी का है, काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा है। और मेरे पास हालांकि दो मशीन है, दोनों अच्छा वर्क कर रहा है। और विशेष जानकारी के लिए आप डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। यदि आप मशीन लेने के लिए सोच रहे हैं तो वीडियो में हम लास्ट में नंबर मिलेगा और वहां से आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। और यहां पर देख सकते हैं मशीन लगभग ये जो गियरबॉक्स है ये लगभग कंप्लीट हो गया है। आपको यहाँ पर हम अभी स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं क्या ये सही वर्क कर रहा है या ना कर रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं इस हेड को प्रॉपर टाइट करेंगे और इसमें एक हॉल रहता है और उस हॉल के सामने करेंगे और उसके बाद इसमें बोल्ट को टाइट करेंगे ताकि राइट लेफ्ट जब घुमाएंगे तो वहाँ पर वो पकड़ कर रखेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं गियरबॉक्स मेरा कंप्लीट हो गया और यहाँ पर ऊपर नीचे राइट लेफ्ट मूविंग भी हो रहा है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो सभी जो हमारे टीम के लोग हैं अपने अपने काम पर लग गए हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं ड्रिल रॉड को कसा जा रहा है, किस तरह से ड्रिल रॉड को कसा जाता है, कैसे ड्रिल रॉड को खोला जाता है। ऑलरेडी पहले से मेरा चैनल पर वीडियो डाला गया है, आप यदि नहीं चेक किए हैं तो आप हमारे चैनल पर जाकर वीडियो को चेक कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें, क्योंकि दोस्तों एक ही चैनल पर काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल रिलेटेड जानकारी मिल जाता है। तो आप जाएं और यूट्यूब पेज पर यदि आप नहीं गए हैं तो वहां पर सर्च करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।